Hello students, Study Medium channel में आप सभी का स्वागत है। तो आज के इस वीडियो में मैं बात करूंगा HNBU Hemvati Nandan Bahuguna university Uttarakhand BSc nursing entrance exam 2024 के बारे में। इस एग्ज़ाम का एप्लीकेशन फॉर्म कब तक आने वाला है, प्रवेश परीक्षा कब तक होने वाली है, इसका पेपर पैटर्न क्या रहता है, सिलेबस क्या रहेगा, बेस्ट कॉलेज क्या रहने वाला है और सिलेबस के ऊपर खास चर्चा करेंगे, ठीक है। और इस वीडियो के लास्ट में मैं आपको एक क्वेश्चंस बैंक भी दूंगा, ऐसा क्वेश्चंस बैंक जिसमें सारे प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस रहेंगे और आपके एग्ज़ाम के लिए वो गैस क्वेश्चंस होगा एक तरह से। अगर आप उसको नहीं लेते हो तो बहुत ही ज़्यादा दिक्कत होने वाला है, अगर उसको ले लेते हो तो सिलेक्शन कंफर्म है, ठीक है। उससे बाहर एक भी प्रश्न नहीं पूछा जाएगा। कैसे मिलेगी वीडियो के लास्ट में आपको सारी जानकारी दे दूंगा, ठीक है। तो वीडियो को शुरू से लास्ट तक जरूर देखिएगा, पसंद आएगा तो लाइक जरूर कीजिएगा और हमारे चैनल में पहली बार आए हैं तो चैनल को अभी SUBSCRIBE कर लीजिए, क्योंकि ये उत्तराखंड का बेस्ट चैनल है। ओके, तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो जितने भी स्टूडेंट इस साल ट्वेल्थ पास कर चुके हैं या फिर पहले ही कर चुके हैं वो इस फॉर्म को भर पाएंगे। इस फॉर्म को भरने के लिए आपको ट्वेल्थ में फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी subject होना चाहिए कंपलसरी, और ट्वेल्थ में आपको मिनिमम 45% मार्क्स लाना चाहिए, तभी आप इस फॉर्म को भर पाओगे, ठीक है। फॉर्म भरते वक्त आपका एज जो है वो मिनिमम 17 साल होना चाहिए, ठीक है। आप इस फॉर्म को आसानी से भर पाओगे। जैसे ही आप इस फॉर्म को भरोगे आपको एक एंट्रेंस एग्जाम देना पड़ेगा। एंट्रेंस एग्जाम जो होगा वो टोटल क्वेश्चंस उसमें 100 क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। सब्जेक्ट वाइज अगर मैं बात कर लूँ तो फिजिक्स से 20 क्वेश्चंस रहेंगे, केमिस्ट्री से 20 क्वेश्चंस रहेंगे, बायोलॉजी से 20 क्वेश्चंस रहेंगे, उसके बाद इंग्लिश ग्रामर से 20 क्वेश्चंस रहेंगे और सबसे इंपॉर्टेंट नर्सिंग एप्टीट्यूड के 20 क्वेश्चंस रहेंगे, ठीक है। 100 हो गए। अब देखो इस क्वेश्चंस का लेवल की बात किया जाए तो ये जो फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी है ये एलेवेंथ में जो आपने पढ़ा और ट्वेल्थ में जो आपने पढ़ा वही क्वेश्चंस आपको यहाँ पे दिखेंगे एलेवेंथ ट्वेल्थ से, ठीक है। पैटर्न की बात किया जाए तो N C E R T, N C E R T questions यहाँ पे दिखेंगे, ठीक है। जितने भी एन सी ई आर टी से क्वेश्चंस रहेंगे वही आपके एग्जाम में बनेंगे। तो एन सी ई आर टी जो है, एन सी ई आर टी अगर आप उठाओगे, एन सी ई आर टी को अगर आप उठाओगे तो वहाँ पे आपको पूरा का पूरा थ्योरी दिखेगा, ठीक है, पूरा का पूरा थ्योरी दिखेगा। अब आप बताओ थ्योरी को अगर आप पढ़ोगे और एग्जाम में आपको Objective Question आएगा तो फिर कैसे बनाओगे, नहीं ना बना सकते। तो थ्योरी को आपको ऑब्जेक्टिव में बदलना पड़ेगा। अगर आप नहीं बदल सकते हैं तो आपको हम उसको बदल के आपके सामने पेश कर चुके हैं क्वेश्चन बैंक के रूप में, ठीक है। एक ऐसा क्वेश्चन बैंक जिसमें एन सी ई आर टी का पूरा एलेवेंथ ट्वेल्थ का तीनों किताब को मैंने ऑब्जेक्टिव बना दिया है, ठीक है।
ऑब्जेक्टिव बनाने के बाद अगर वो क्वेश्चंस बैंक अगर आप ले लेते हो तो एनसीईआरटी आपको पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, सारा ऑब्जेक्टिव रहेगा, ठीक है। उसके बाद बात कर लेते हैं इंग्लिश की। इंग्लिश जो है ये ग्रामर पोर्शन रहेगा और ग्रामर में बहुत सारे टॉपिक होते हैं, नरेशन, वॉइस, एंटोनियम्स, सिनोनियम्स। तो स्टूडेंट को पता नहीं चलता कि कौन सा टॉपिक पढ़ना है कौन सा नहीं पढ़ना है, तो सभी पढ़ना चालू कर देते हैं, लेकिन सभी नहीं पढ़ना है, कुछ खास टॉपिक से ही क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। सभी पढ़ोगे तो टाइम उतना आपका बचेगा नहीं। तो कुछ खास टॉपिक से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, क्या टॉपिक से पूछे जाते हैं ये आपको नहीं पता, तो उसी क्वेश्चंस बैंक में हमने इंग्लिश ग्रामर के वही टॉपिक से क्वेश्चंस डाला है जो आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं स्पेशल, ठीक है। इंग्लिश ग्रामर मिल गया। उसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट नर्सिंग एप्टीट्यूड, इसकी तो कोई किताब भी नहीं मिलेगी आपको मार्केट में स्पेशल, और नर्सिंग एप्टीट्यूड 20 नंबर का आता है, तो ये पढ़ना भी बहुत ज़रूरी है। तो मैंने नर्सिंग एप्टीट्यूड की भी उसमें क्वेश्चंस डाल दिए हैं। अगर आप उतना नर्सिंग एप्टीट्यूड पढ़ लोगे जितना क्वेश्चन बैंक में है तो आपका उसी से एग्जाम निकल जाएगा, उससे बाहर एक भी प्रश्न नहीं पूछा जाएगा, ठीक है। तो फॉर्म कब तक आने वाली है? तो फॉर्म जो है ना इसी महीने के लास्ट तक आ जाएगा, ठीक है। अभी अप्रैल चल रहा है तो अप्रैल के लास्ट में आपको फॉर्म देखने को मिल जाएगा, ठीक है। एग्ज़ाम कब होगा? एग्ज़ाम तो फिक्स है कि आपको जून में होगा, एग्ज़ाम फिक्स है जून में होगा, ठीक है। अप्रैल के लास्ट तक फॉर्म आ जाएगा, एग्ज़ाम आपके जून तक होने वाला है, टाइम बिल्कुल भी नहीं है, ओके। तो सभी लोग लग जाओ। उसके बाद मैं बात कर लेता हूँ कि पास करने के लिए कितना नंबर लाना पड़ता है। तो पासिंग मार्क्स क्या रहता है वो जानना भी बहुत ज़रूरी है। तो हंड्रेड नंबर का एग्ज़ाम होता है, ठीक है। अब तक पचपन नंबर जो ला लेता था उसको सिलेक्शन मिल जाता था, लेकिन 2024 की कंपटीशन को देखते हुए मैं आपको बताता हूँ कि इस साल आपको मिनिमम 60 नंबर लाना पड़ेगा। 100 में अगर 60 लाओगे तो ही आपको सिलेक्शन हो पाएगा, ठीक है। 60 प्लस जितना ज़्यादा होगा उतना आपको फ़ायदा है। और बेस्ट कॉलेज की बात किया जाए तो दून कॉलेज, जो दून कॉलेज है ना वो सबसे बेस्ट कॉलेज है, उसके लिए आपको उससे भी ज़्यादा नंबर लाना पड़ेगा, ठीक है। तो मिनिमम आपका 60 होना चाहिए तभी आपको सिलेक्शन मिल पाएगा। तो अगर आप अभी तक तैयारी शुरू नहीं किए तो आप हमारे साथ स्टार्ट कर सकते हैं। हमारे ऐप को डाउनलोड कीजिए, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। ऐप का नाम है Study Medium, प्ले स्टोर में जाकर आपको मिल जाएगा। वहाँ पे आपको सफलता बैच दिखेगी जिसमें सभी subject की तैयारी कराई जाएगी, ठीक है। इसमें हम लोग एक चैप्टर को उठाएंगे, पहले उसका पूरा कंसेप्ट बताएंगे, थ्योरी बताएंगे, आपके दिमाग में पूरा समझा के दिमाग में छाप देंगे। उसके बाद उस चैप्टर का पूरा Objective Questions उठाएंगे, जितने भी Objective Questions बनेंगे वो आपके सामने रखेंगे, फिर उसको पूरा अच्छे से एक्सप्लेन करके आपको समझा देंगे, ठीक है। उसके बाद उस चैप्टर का Pdf दे देंगे, नोट्स, आपको लिखने के भी कोई समस्या नहीं है। उसके बाद टेस्ट लेंगे कि कितना आपका सही हो रहा है, कितना आपका याद हुआ, आपको पूरा याद करा देंगे, ठीक है। पूरा लाइव क्लासेस के साथ ये कोर्सेज चलती है। तो ये कोर्सेज को आपको ज्वाइन करने के लिए सिर्फ पाँच सौ निन्यानवे रुपये लगेंगे एक बार, और कंप्लीट करा दिया जाएगा, सभी विषयों की तैयारी हो जाएगी, कंप्लीट एग्जाम तक क्लासेस चलेगा। बस एक ही बार आपको पाँच सौ निन्यानवे लगता, बाद में कोई फ़ी नहीं लगेगी, ठीक है। उसके बाद वो क्वेश्चन बैंक जिसकी मैं बात कर रहा था वो ये है दस हज़ार Objective Questions बैंक।
इसमें आपको एन सी ई आर टी के एलेवेंथ ट्वेल्थ के पूरा कंप्लीट Objective Question मिल जाएंगे। इसमें आपको इंग्लिश ग्रामर के इंपॉर्टेंट टॉपिक से क्वेश्चन मिल जाएंगे जो आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। इसमें आपको इसमें आपको नर्सिंग एप्टीट्यूड के क्वेश्चन मिल जाएंगे। आप ये देख सकते हो, फिजिक्स है, केमिस्ट्री है, बायोलॉजी, इंग्लिश, नर्सिंग एप्टीट्यूड, सभी subject हैं, ये सभी subject मिल जाएंगे। इसके अलावा पंद्रह साल का Previous Year Questions भी इसमें मिलेगा, ठीक है, सबसे इंपॉर्टेंट बात है। तो अगर आप ये दस हज़ार Objective Questions पढ़ लेते हो तो इससे बाहर एक भी प्रश्न नहीं पूछा जाएगा। ये क्वेश्चन बैंक लेना बहुत ज़रूरी है क्योंकि दो हज़ार चौबीस में साठ प्लस नंबर लाना है तो ये क्वेश्चन बैंक आपका बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। और कुछ अलग करना हो तो ज़रूर ये क्वेश्चन बैंक लें क्योंकि कंपटीशन बहुत ज़्यादा और इसकी कोई फीस बहुत खास नहीं है, एक सौ निन्यानवे रुपये मेकिंग चार्ज है जो कि एकदम नाम मात्र है, कोई भी आप इसको ले सकते हो। दस हज़ार क्वेश्चंस मिलेगी, हिंदी इंग्लिश दोनों ही भाषा में मिलेगी और इतना अच्छा प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस के साथ आ रहा है। एक सौ निन्यानवे रुपये कुछ नहीं है, सभी जाके ले सकते हो। अधिक जानकारी के लिए आप इस हेल्पलाइन नंबर पर कॉल कीजिए, व्हाट्सएप कीजिए, आपको अधिक जानकारी मिल जाएगी। और अगर आपके पास पेमेंट करने का ऑप्शन नहीं है, फ़ोनपे गूगल पे कुछ भी नहीं है, तो किसी और के द्वारा भी आप पेमेंट कर सकते हो। उसको आप ये नंबर दे देना और इसी नंबर पे आपको पेमेंट करना है, ठीक है। ये हेल्पलाइन नंबर है, इसी नंबर पे आपको किसी और के द्वारा फ़ोनपे गूगल पे करवा देना है और इस नंबर पे कॉल कर देना है, हमारा पेमेंट हो गया, बस आपको ये क्वेश्चंस बैंक मिल जाएगी और ये कोर्स मिल जाएगी, ठीक है। कोई एक भी ले सकते हो, दोनों ही ले सकते हो, आपकी इच्छा। लेकिन मैं सभी को रिकमेंडेड करूंगा कि ये क्वेश्चंस बैंक जरूर ले लें, आपके एग्जाम के लिए ये बहुत ज़्यादा काम करेगा, ठीक है। एक सौ निन्यानवे रुपये कुछ नहीं है, आपके एग्जाम के लिए ये बहुत हेल्प करेगा, ओके। तो सभी लोग जाओ ऐप को डाउनलोड करो, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा। और ये हमारा उत्तराखंड का बेस्ट चैनल है, तो चैनल को SUBSCRIBE जरूर कर लीजिएगा। वीडियो अगर पसंद है तो लाइक कीजिए, सभी के साथ शेयर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।